Friends, welcome to my YouTube channel thinktechnicallyera. आज के इस वीडियो में क्लास टेंथ आईटी का जो कोड 402 है उसका जो चैप्टर है वर्ड प्रोसेसिंग, उसका सेक्शन 6 डिस्कस करेंगे, जिसमें है working with page and section breaks. तो इसमें सबसे पहले देखते हैं पेज एंड Section Brakes हम किस लिए यूज़ करते हैं। ये हम यूज़ करते हैं कि अगर हमने अपने डॉक्यूमेंट में सेपरेट पैराग्राफ्स लेने हैं, जैसे आपने कोई नया पेज स्टार्ट किया, उसके बीच में आप कोई पेज को ब्रेक करना चाहते हैं, I mean to से नेक्स्ट पेज पे ले जाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं पेज ब्रेक का। To separate section in a document हम यूज़ करते हैं Section Break का। For example you can lay out part in a single column. अगर आपने एक सिंगल कॉलम में लिखा है और अगर आप टू कॉलम में डिवाइड करते हैं तो you can separate the chapters as separate sections in your document. तो ये मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताता हूँ कैसे करें हैं। तो उसके लिए आप विंडो आर फोर रन करिए, यहाँ पर विनवर्ड लिखिए, वर्ड प्रोसेसिंग जो सॉफ्टवेयर है उसको ओपन करने के लिए। तो यहाँ पर मैं एक डॉक्यूमेंट टाइप कर लेता हूँ। तो जैसे एग्जांपल के लिए, जैसे मैंने यहाँ पर रैंड कमांड की हेल्प से कुछ मैंने यहाँ पर टाइप कर लिया, दिस वन। तो यहाँ पर जब मैंने टाइप किया तो इसको मैंने जब पेज लेआउट में जाकर कॉलम्स में डिवाइड किया, यहाँ से आप देख सकते हैं टू कॉलम्स लिए, तो यहाँ पर मैं इस साइड नहीं लिख सकता। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, पेज लेआउट में जाकर आप यहाँ से यूज़ करेंगे ब्रेक्स का और यहाँ से आप यूज़ कर देंगे कॉलम का। तो जब ये मैंने कॉलम पे क्लिक किया तो ऑटोमेटिक मेरा कर्सर दिस साइड आ गया। तो ऐसे आप यूज़ कर सकते हैं। ये जो हमने यूज़ किया यहाँ पर Section Break की हेल्प से यहाँ पर कॉलम्स का, तो सेम इसी आपने यहाँ इसने बताया गया है, सेम आप यूज़ कर सकते हैं वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में, स्प्रेडशीट में। तो यहाँ पर दिया भी गया है to work with, uh, breaks you can open new document word processor, ये मैंने आपको सारा बता दिया। पेज लेआउट अंदर के जो टैब है उसके अंदर होता है ये ब्रेक्स, यहाँ से आप देख भी लीजिए, this one is page layout tab, यहाँ पर ये ब्रेक्स हैं और ये हम वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में कर रहे हैं। तो इसको मैं एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो नेक्स्ट जो इन्होंने बताया, देखिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन होगी। यहाँ पर ये सारे जो डिफरेंट डिफरेंट पेज ब्रेक्स हैं, Section Brakes दिए गए हैं, यहाँ पर सारा डिफाइन किया गया है। तो यहाँ पर वन बाय वन अब मैं आपको बताऊंगा इनका काम क्या है। पेज ब्रेक आपके पेज को नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा, Section Break जो है आपके डिफरेंट सेक्शन पर वर्क करेगा। तो पेज ब्रेक में आप कॉलम पर लगा सकते हैं, कॉलम मैंने आपको बता दिया। टेक्स्ट रैपिंग में आप सेम टेक्स्ट को ले जा सकते हैं। मैं पहले आपको पेज ब्रेक के बारे में तीनों हैं एक्सप्लेन करके बताता हूँ। कॉलम वाला हमने डिफाइन कर लिया है। अब देखिए जैसे यहाँ पर मैंने रैंड कमांड की हेल्प से कुछ पेजेस लिए, तो मैं यहाँ पर कुछ पेजेस ले लेता हूँ। तो यहाँ पर चलिए वन पेज ले लिया, इसी टेक्स्ट को मैं आगे पेस्ट कर देता हूँ सो डैट हमारे नए पेजेस आ जाएं। तो यहाँ पर देखिए मेरे थ्री पेजेस हैं, हाँ फोर पेजेस हैं यहाँ पर, फोर में मैंने टेक्स्ट लिखा है। नाउ अब देखिए according to this column break हमने कर लिया। पेज ब्रेक क्या है कि आप यहाँ से पेज को नेक्स्ट पेज में मूव करना चाहते हैं, डाटे को नेक्स्ट पेज में मूव करना चाहते हैं, उसके लिए ब्रेक्स में जाएंगे। जब मैं देखिए पेज ब्रेक करूंगा वो जो टेक्स्ट था हमारा नेक्स्ट पेज पे मूव हो गया, तो इसी को कहते हैं पेज ब्रेक। नेक्स्ट यहाँ पर टेक्स्ट रैपिंग है। टेक्स्ट रैपिंग भी देखिए बहुत अच्छा इसमें कंसेप्ट है। अगर मुझे यहाँ से लाइन मूव करनी है नीचे लेकर आनी तो हम नॉर्मली एंटर करते हैं, लेकिन एंटर करूंगा तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पैराग्राफ क्रिएट हो गया। But with the help of जब आप ब्रेक्स में जाकर टेक्स्ट रैपिंग करेंगे तो वो आपको नेक्स्ट लाइन में टेक्स्ट है जो आपका लेकर चला जाएगा, लेकिन आपका नया पैराग्राफ क्रिएट नहीं करेगा। तो ये यहाँ पर हमारा, हमारा हो गया टेक्स्ट रैपिंग। तो ये जो हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, जो मैंने आपको यूज़ करके बताए, कौन कौन से यहाँ पर यूज़ करके बताए, पेज ब्रेक, कॉलम हमने कॉलम में डिवाइड कर लिया, टेक्स्ट रैपिंग टेक्स्ट रैपिंग में डिवाइड कर लिया। अब हम करेंगे Section Break में नेक्स्ट। तो नेक्स्ट देखिए क्या है, पहले मैं इसको अंडू कर लेता हूँ। यहाँ से देखिए मैंने नेक्स्ट पेज पर आया, स्टार्टिंग में कर्सर रखा, तो यहाँ पर आके मैंने कर दिया next page. Again next page में गया, यहाँ पर कर्सर रखा, यहाँ से मैंने कर दिया नेक्स्ट पेज। अब इसका फ़ायदा क्या है, बेनिफिट क्या है कि इसकी हेल्प से मैं डिफरेंट डिफरेंट पेजेस को अलग अलग फॉर्मेटिंग दे देता हूँ। सेकंड पेज पर मैंने क्लिक किया, पेज बॉर्डर पर गया, बॉक्स लिया, यहाँ से मैंने जस्ट सेक्शन पर क्लिक कर लिया बिकॉज यहाँ से मैंने Section Break का चूज़ किया था, सिलेक्शन किया था, ओके कर दिया। देखिए सिर्फ इसी पेज में मेरी जो बॉर्डर की एक लाइनिंग है वो आई, बाकियों में क्यों नहीं आई, बिकॉज मैंने वहाँ से यूज़ किया था Section Break में नेक्स्ट पेज। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी अगर आप और बॉर्डर देना चाहते हैं, सो मैंने यहाँ से बॉर्डर का कोई स्टाइल ले लेते हैं, लाइक मैंने यहाँ से दिस वन स्टाइल ले लिया, यहाँ से इसके नंबरिंग में डिक्रीज़ कर देता हूँ और यहाँ से मैंने ले लिया दिस सेक्शन। तो ये देखिए यहाँ पर आया, यहाँ पर आया, यहाँ पर क्यों आया, बिकॉज उसके आगे कंटिन्यू जो भी मेरा पेज था उस पर आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा। अब आप चाहते हैं नेक्स्ट पेज पर कोई देनी फॉर्मेटिंग, यहाँ पर क्लिक करिए, क्लिक करके जब आप नेक्स्ट कॉन्टिन्यूस पर करेंगे तो जब मैंने यहाँ पर देखिए नेक्स्ट कंटिन्यू किया कॉन्टिन्यूस पे, तो जब यहाँ से आप पेज की ओरिएंटेशन चेंज करेंगे तो देखिए नेक्स्ट जो आपने ओरिएंटेशन ली है पेज की वो सिर्फ आगे पर अप्लाई होगी। क्यों होगी, बिकॉज यहाँ पर मैंने कॉन्टिन्यूस उसी को कर दिया, आगे मैंने उसकी जो फॉर्मेटिंग है उसको चेंज कर दिया फ्रॉम पोर्ट्रेट टू लैंडस्केप। बाकी इवन पेज पर और ओड पेज पर भी आप सेम ये फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। ये आपकी नीड है, कैसे करेंगे वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, ये थोड़ा लंबा वीडियो चला जाएगा। तो नेक्स्ट मैं दोबारा आ जाता हूँ अपनी थ्योरी वाले टॉपिक पे। बहुत अच्छा कंसेप्ट है, उसको यूज़ करके देखिए। अगर आपको प्रैक्टिकली आता ही है तो आप ये सारे इजीली यूज़ कर सकते हैं। ये सेम आप Section Breaks फॉर्मेटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बॉर्डर देके बताया, यहाँ पर डिफरेंट पेजेस पर लगा सकते हैं, इसको पेज नंबर भी अलग दे सकते हैं, वो आपको ट्राई करिएगा, मैंने आपको बता दिया है। अगर इसको डिलीट करना है तो फिर से आप उसी पेज पे क्लिक करेंगे और अगर आपने यहाँ पर जो ब्रेक लगाई हैं देखना है तो आप इंसर्ट यहाँ होम में जाकर यहाँ पर देखिए पैराग्राफ है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, जहाँ जहाँ आपने ब्रेक्स वगैरह लगाई हैं वहाँ पर सारा शो कर देगा कि आपने कहाँ कहाँ ब्रेक्स वगैरह लगाई हैं।
नेक्स्ट, उसके बाद सेम यहाँ वही बताया गया, बाकी उसके क्वेश्चन है कैसे आप यहाँ पर क्रिएट करेंगे पेज और Section Brakes, डिलीट कैसे करेंगे। डिलीट करना के लिए सिंपल आप वहाँ से बैक स्पेस कर देंगे या उसी को यहाँ से सिलेक्ट करके, जैसे मैंने कंट्रोल ए कर दिया, यहाँ से जो आपकी ब्रेक्स हैं पेज लेआउट में उसको यहाँ से नॉर्मल कर देंगे, या आप यहाँ से फॉर्म में, होम में जाकर यहाँ से नॉर्मल कर दीजिए, जो भी आपकी ब्रेक्स हैं वो सारी रिमूव हो जाएंगी। और दूसरा, जहाँ से आपने कमांड एक्टिवेट किया वहीं से उसको डीएक्टिवेट कर दीजिए, आपकी वो देखिए यहाँ से कमांड डीएक्टिवेट हो जाएगी। तो ऐसे आप उसको रिमूव कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है जो हमारा नेक्स्ट इसमें आएगा अप्लाइंग करेक्टर फॉर्मेटिंग। तो इसमें देखिए आप अपना जो टेक्स्ट है उस पर सिंगल पर फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं, पूरे पैराग्राफ पर। उसमें देखिए जो जो हम टूल्स यूज़ करेंगे वो यहाँ पर जैसे दिया गया है कि आपने फॉर्मूला क्रिएट करना है एच टू ओ, उसमें हम क्या यूज़ करेंगे, फॉन्ट फेस क्या होता है, फॉन्ट साइज़ क्या होता है, यहाँ पर दिया गया है। इससे फॉन्ट का साइज़ बड़ा होगा, इससे छोटा होगा, इससे आप उसको श्रिंक स्ट्राइक कर सकते हैं, इससे सबस्क्रिप्ट आएगा, मीन्स उसके जो पावर है डाउन में आएगी, इसके पावर अप में जाएगी। तो इस तरह इस पर्टिकुलर टैब के अंदर एक्टिवेट है, अवेलेबल है। मैं आपको बताऊंगा ये कैसे होगा। तो यहाँ पर मैं नॉर्मल एक इसी को मैं कन्वर्ट कर लेता हूँ, एक यहाँ पर टेक्स्ट लिख लेता हूँ मैं, जिससे आपको क्लैरिटी हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर टेक्स्ट लिख लेता हूँ। आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग जितना भी यहाँ टेक्स्ट लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। सो मैंने यहाँ चलिए दो लाइंस कर लेते हैं। ये एक कमांड है जिसकी हेल्प से आप बाय डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट क्रिएट कर सकते हैं रैंडम। तो ये देखिए यहाँ पर आप इस पर्टिकुलर टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं, देखिए मैंने बोल्ड कर दिया। बोल्ड मीन्स थोड़ा हाईलाइट करना, मोटा करके उसको शो करना। इसको टैलिक कर दिया, टैलिक मीन्स थोड़ा टेढ़ा, और इसको मैंने कर दिया अंडरलाइन। तो देखिए तीनों में डिफरेंस आ गया। और आपका जो फॉन्ट फेस है, इसको बोलते हैं फॉन्ट फेस। आपका राइटिंग स्टाइल, आप कैसा राइटिंग स्टाइल रखना चाहते हैं, जो भी आपको चाहिए यहाँ से आप चूज कर लीजिए। ये पूरा फॉन्ट है, यहाँ से आप साइज इंक्रीज कर सकते हैं। वहां पर दिया था ग्रो फॉन्ट दिस वन है, श्रिंक फॉन्ट दिस वन है। और इससे क्या होगा, जो भी आपने फॉर्मेटिंग दी है वो सारी फॉर्मेटिंग इससे इरेज हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, मीन टू से बैक स्टेप में आ जाएगा जैसा आपने स्टार्टिंग में आपका डॉक्यूमेंट का जो स्टाइल था। उसके बाद स्ट्राइक थ्रू करना है, आप लिख रहे हैं इसको स्ट्राइक थ्रू करना चाहते हैं, ये देखिए स्ट्राइक थ्रू आ गया। अगर आप फॉर्मूला क्रिएट करना चाहते हैं लाइक एच टू ओ और A square plus B square, तो वो कैसे करेंगे देखिए। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर A square plus B square लिख लिया, उसको जूम इन कर देता हूँ। जो आपने नंबर को डाउन में लेकर आना है तो उसको हम कहेंगे यहाँ सबस्क्रिप्ट। ये देखिए डाउन में आ गया, बट आपने उसी करेक्टर को चूज करना है, उसी नंबर को चूज करना है जो आप डाउन में लेकर आना चाहते हैं। अप में लेकर जाना चाहते हैं उस पर्टिकुलर नंबर को, करेक्टर को सिलेक्ट करिए। ये देखिए सुपरस्क्रिप्ट, आपको इनके नाम भी पता होने चाहिए। जो पावर हम डाउन में लेकर आएंगे उसको बोलेंगे सबस्क्रिप्ट, जो अपर को लेकर जाएंगे उसको बोलेंगे सुपरस्क्रिप्ट। एग्जाम में भी आता है क्वेश्चन, थोड़ा ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो कई बार क्या होता है, आपने जो अपना डॉक्यूमेंट है वो पूरा एक स्मॉल में कन्वर्ट कर दिया, मीन टू स्मॉल में लिख लिया, लेकिन आपको चाहिए कैपिटल में। तो यहाँ पर चेंज केस ऑप्शन है, इससे आप सेंटेंस केस कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट सेंटेंस केस होता है। सेंटेंस केस में क्या होता है कि आपका जो लाइन का फर्स्ट वर्ड है फुल स्टॉप से पहले कैपिटल होगा, लोअर में सारे स्मॉल हो जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो यहाँ पर ऑन लिखा है, कैपिटल में सारे, अपर में सारे कैपिटल हो जाएंगे। ये देखिए मैंने जिसको देखिए यहाँ पर जिसकी मैंने सिलेक्शन किया सिर्फ उसी पर इफेक्ट हो रहा है। सो आपने ये ध्यान रखना है कि आपने किसको ये पर्टिकुलर चेंज केस के अकॉर्डिंग चेंज करना है, तो उसको पहले सेलेक्ट कर लीजिए। कैपिटल ईच हर एक का पहला वर्ड जो कैपिटल हो रहा है, और टोगल में जो छोटे थे वो कैपिटल में कन्वर्ट हो गए, मीन टू से अपर में, और जो अपर थे वो लोअर में कन्वर्ट हो गए। उसके बाद यहाँ से आप इसको दे सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं। जिसको भी आपने हाईलाइट करना है उस पर्टिकुलर पोर्शन को सिलेक्ट कर लिया, जरूरी नहीं पैराग्राफ को करना, जिस भी पर्टिकुलर आपने टेक्स्ट को करना है उसको हाईलाइट कर लिया हाईलाइटर के कलर से। और रिमूव करने के लिए ये देखिए यहाँ से हाईलाइटर आपका एक्टिवेट भी हो गया। जस्ट आप वहाँ पर क्लिक करके आपका ये जो एक हाईलाइटर का ऑप्शन है यहाँ से एक्टिवेट हो जाएगा। आप ऐसे भी इसको हाईलाइट कर सकते हैं, अदरवाइज सिलेक्शन करके भी यहाँ से क्लिक कर दीजिए, आपका हाईलाइटर डीएक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद फॉन्ट कलर, देखिए मैं चाहता हूँ कि ये जो पैराग्राफ है, ये जो दो पैराग्राफ, इनका मैं कलर चेंज करना चाहता हूँ। ये छोटे से ड्रॉप डाउन लगे हैं, यहाँ से आपका ड्रॉप डाउन ओपन होगा, जो भी आपको कलर चाहिए वो आप कलर दे के यहाँ से सेलेक्ट कर दीजिए, तो आपका यहाँ पर वो वाला कलर अप्लाई हो जाएगा। सो सेम ये टूल्स मैंने ये जो आपको फॉन्ट टूल बार यहाँ पर समझाया, सेम आपका सारा यहाँ पर दिया गया है। क्लियर फॉर्मेटिंग से आपकी सारी फॉर्मेटिंग क्लियर हो जाएगी, जिसमें आपने जो भी इटैलिक, अंडरलाइन, बोल्ड फॉर्मेटिंग दी है, अपर सुपरस्क्रिप्ट दिया, अपर केस, लोअर केस, सारे वो रिमूव हो जाएंगे। टेक्स्ट हाईलाइटर से टेक्स्ट हाईलाइट होगा, फॉन्ट कलर से आपने जो लिखा उसका कलर चेंज होगा, वर्ड प्रोसेसर में जो आपने लिखा है वो कैपिटल स्मॉल में आप कन्वर्ट कर सकते हैं with the help of change case. Sentence case में फर्स्ट वर्ड कैपिटल, लोअर में सारे स्मॉल, अपर में सारे कैपिटल, कैपिटल ईच में हर एक का फर्स्ट वर्ड कैपिटल, टोगल में फर्स्ट जो आपका कैपिटल था वो स्मॉल हो जाएगा, स्मॉल कैपिटल हो जाएगा। तो यहाँ पर एक्टिविटी भी दी है, आप कर सकते हैं। सो ये जो यहाँ पर पूरी प्रोसेस दी है ये मैंने आपको प्रैक्टिकली करके बता दिया, इसको करके देखिए। फिलहाल आज की वीडियो हमने दो चीज़ें की, एक Section Brakes और पेज ब्रेक्स। दूसरा हमने किया यहाँ पर कि हम कैसे ये करेक्टर फॉर्मेट सप्लाई कर सकते हैं फॉन्ट के अंदर। यह जो पूरा यहाँ पर टूल बार है मैंने आपको करके बता दिया, इसको करके देखिए। कोई भी प्रॉब्लम फेस करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और साथ के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सो that in future जो भी नया लेटेस्ट अपडेट आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। So thank you friends for watching this video and for your precious time.